कि अचलिए पुर्ट वेजिस बनाने के लिए हमने लिये हैं पटेटो इसको मैंने पांच से च्छे वर इसकी स्कीन को धुआ है और स्कॉम वन इंटू एट काट रहेंगे स्कुष तरह से और फिर यहां से हमने आलो को वन इंटू एट काट रहें हमने सारा आलो काट लिया है इसकों 5-6 वर धुएंगे ताकि जितना इसमें स्टार्च है वो निकल जाए अब हमने आलो बॉयल करने के डख दिया है हम इसको 5-7 मिनिट इसे ज्यादा रखेंगे और 40-50 प्रसेंट इसको कुक करेंगे यह मैंने एक डोरी के क्री मैदा लिया है इसमें हम डालेंगे और गैनो इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स इसमें डालेंगे ब्लैक प्डेपर पॉर्डर इसमें डालेंगे नमक अब इसका पतला से एक बैटरम नाएंगे इसको मिक्स करने के बाद इसम डालेंगे पानी और इस तरह से पूंढ और दालेंगे इसमे पानी हम अ अ इस बैटर हो नोड़ा पतला उखेंगे और यह की कंसेस्टेंसी है यह पोरिंग कंसेस्टेंसी होने चाहिए इस तरह से अब हम कडाई में रखेंगे तेल हमारा आलू वहां से हमारा आलू हो गया है इसको हम मैंने गैस अठा लिया और इसका पानी को स्टें कर लेंगे हम हमारा बैटर बन गया है बैटर में हम यह आलू इस तरह से डिप करेंगे पाइल में डाल ले और इसको आईल में डाल ले गए तरह सारे बैडर बैटर को बना लेंगे यह हमारे पटेटो वेज़ीस बनके रेडी हो गए है इसको मैं टॉमेटो सॉस के साथ सर्व कर रहा हूं आप चाहो तो कर्ड एक डिप बनती है जिसमें आप गार्ली को टॉस कर के कर्ड डिप बनती है उसके साथ भी सर्व कर से है